So hello everyone, welcome back to my channel Achiever BSEB। दोस्तों एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Achiever BSEB यूट्यूब चैनल्स में, ठीक है। आज हम लोग देखने वाले हैं कि Class-10th Sanskrit का most VVI important objective questions का ये पार्ट नंबर थ्री लेकर आए हैं दोस्तों, ठीक है। Part one part two already हो चुका था, जो कि प्लेलिस्ट बना गया है, आप लोग देख लीजिए। यदि वो पार्ट नहीं देखे हैं ना तो पहले वो पार्ट देख लीजिए, उसके बाद आप लोग पार्ट नंबर थ्री ये वीडियो लेक्चर आप लोग देखिएगा, ठीक है। और चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। ये सब जो क्वेश्चंस है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, पिछले कई वर्षों में ये सब क्वेश्चंस बहुत बार पूछे भी गए हैं और बहुत सारे क्वेश्चंस नया क्वेश्चंस को भी बनाया गया है, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, तभी तो आपको पूरा समझ में आएगा। ऐसे एक दो क्वेश्चंस देखने से या आधा अधूरा देखने से आपको बिल्कुल समझ आएगा ही नहीं। कहीं भी देखिए, पूरा देखिए, पूरे समूचे पढ़िए, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। और चैनल पर पहली बार आए हैं ना, पहली बार मुलाकात हुआ है ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस ऑन कर दीजिएगा मेरे प्यारे दोस्त, ठीक है, ताकि जो भी न्यूज जाए, जो भी अपडेट्स जाए, जो भी वीडियो लेक्चर जाए, सबसे पहले आपके पास पहुंचते रहे। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चंस देखिए आपके स्क्रीन पर जो उपलब्ध है। फर्स्ट नंबर क्वेश्चंस क्या लिखा गया है, जस्मिनम ग्रामीण निर्धन निर्धन जना निवसंती। तो पहला का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट क्या हो जाएगा, पहला का क्या हो जाएगा आपका ए नंबर आपका हो जाएगा विकन टोला ग्रामे। यानी पहला नंबर क्वेश्चन यही बोल रहा है कि ग्रामीण जो में थे ना वो निर्धन कहाँ निवास करते थे, कौन सा टोला में, तो वो विखन टोला ग्रामे, ठीक है। विकन टोला एक ग्राम था, वहां पर वो निवास करते थे उस चैप्टर्स में, ठीक है। क्वेश्चंस नंबर टू आपके स्क्रीन पर उपलब्ध है। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट करते हैं कि भैया इसका PDF कैसे लेंगे, कैसे डाउनलोड करेंगे जो आप पढ़ाते हैं, तो डायरेक्ट आपको Google पर ही सर्च करना पड़ेगा, ठीक है। गूगल क्रोम ब्राउजर आप कहीं भी सर्च कीजिए ना, सिर्फ आपको क्या सर्च करना पड़ेगा, Achiever Education, ठीक है, जो कि आप ऊपर में देख रहे होंगे लिखा भी गया है Achiever Education, search on Google only Achiever Education. फिर आपको Class-10th में चले जाना है। Class-10th में चले जाने के बाद वो तमाम चैप्टर, वो तमाम जितने भी वो है ना, वो सब कुछ वहाँ पर उपलब्ध है दोस्तों। जो भी Subject है, जो भी चैप्टर लेना है, बारी बारी से विस्तार पूर्वक अच्छे ढंग से उसमें लिखा गया है, आप लोग जाके लिखिए ना, ठीक है। सेकेंड नंबर क्वेश्चंस देखिए क्या लिखा गया है। सेकेंड नंबर क्वेश्चंस यही है। दूसरा नंबर क्वेश्चंस, दलितस पुरुषस नाम किम अस्ति, ठीक है, दलित जो पुरुष था उसका नाम क्या था, ठीक है। दूसरा का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट क्या हो जाएगा, राम परवेश राम, यानी कि राम परवेश राम था, वो जो दलित पुरुष था ना उसका यही नाम था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं। ये संस्कृत है, संस्कृत ऐसा Subject है ना जो आप अच्छे से यदि बनाइएगा तो सौ में से सौ नंबर्स भी लेके आ सकते हैं, ठीक है, कटने का कोई चांस ही नहीं है, लेकिन बिल्कुल आपको अच्छे से उसमें लिखना है, अच्छे से आंसर देखना है, ठीक है।
तीसरा नंबर क्वेश्चन देखिए, विक्कन टोला दुष्टम कह आगत। तो तीसरा का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट क्या हो जाएगा? शिक्षिका हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? शिक्षिका। यानी क्या बोल रहा है, आप थोड़ा सा हिंदी भी समझ जाइए। विखन टोला ग्राम में दुष्ट कब आते हैं, यानी कि ये ये शिक्षक, ठीक है, शिक्षक कब आते हैं, तो वो शिक्षक हो जाएगा, ठीक है। विक्कन टोला ये दुष्टम शिक्षका आगत आते हैं। तीसरा का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट क्या हो जाएगा? ए नंबर। ये सब क्वेश्चंस ढेरों बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं मेरे प्यारे दोस्त। चलिए हम लोग फोर्थ नंबर क्वेश्चंस देखिए आपके स्क्रीन पर उपलब्ध है। फोर्थ नंबर क्वेश्चंस देखिए क्या लिखा गया है, स्वामी दयानंद कह, यानी कि स्वामी दयानंद कौन थे? तो चौथा का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका क्या क्या हो जाएगा करेक्ट, आपका सी नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा, आर्य समाज संस्थापक, यानी कि आर्य समाज के जो संस्थापक थे ना वही थे वो स्वामी दयानंद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव जो कि आपके स्क्रीन पर उपलब्ध है। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को ये सब लिया गया है। व्याधि पकता का रचनाकार कह अस्ति, ठीक है, व्याधपति कथा जो रचनाकार है किनके द्वारा लिखा गया, कौन लिखे हैं? तो पचमा का सही उत्तर ऑप्शन नंबर करेक्ट क्या हो जाएगा? फाइव का नारायण पंडित, ठीक है, फाइव का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट ए नंबर आपको करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों आप लोग ना टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए, वहां पर आपको जुड़ने से हर एक प्रकार का अपडेट्स मिलेगा, जानकारियां मिलेगा, most VVI important objective subjective questions, PDF, website link, application app, quiz question answer, वो हर एक प्रकार के अपडेट्स मिलते रहेंगे जो आपको चाहिए, जो विद्यार्थी सभी लोग कमेंट करते हैं या मांगते हैं या सर्च करते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस यानी कि क्वेश्चंस नंबर सिक्स आपके स्क्रीन पर उपलब्ध है। देखिए यही लिखा गया है सिक्स नंबर क्वेश्चंस कि मुक्ते, ठीक है, क्या लिखा गया है? मुक्ते हरिम भजती, इस वाक्य में मुक्ते पद में कौन सी विभक्ति है? देखिए 10-10 क्वेश्चंस का सेट रहता है, जो कि 5-6 क्वेश्चंस आपके लिटरेचर पोर्शन से दिया रहता है और 4-5 क्वेश्चंस जो भी बचे हुए क्वेश्चंस रहते हैं ना आपके ग्रामर पोर्शन से दी दिया हुआ रहता है दोस्तों, जो कि ग्रामर भी होते हैं संस्कृत में, तो उसी से वो दोनों को कवर करते हैं। आपको 100 ऑब्जेक्टिव रहेगा, लेकिन आपको मात्र कितना बनाना है, मात्र आपको 50 का ही उत्तर देना है, चुन चुन कर, एक भी गलत नहीं, सब अच्छे ढंग से, ठीक है। मात्र 50 से ज़्यादा मत दीजिएगा, नहीं तो जो एक नंबर से लेकर आप कोई भी 50 तक गिनती किया जाएगा उतना का ही आपको काउंट दिया जाएगा, चाहे आपका गलत हो या सही हो। सिक्स नंबर क्वेश्चंस देखिए क्या लिखा गया है, सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा, सिक्स का आपका बी हो जाएगा, चतुर्थी बहुवचनम, यानी मुक्तेम हरिम भजंती, जो ये है ना मुक्ते कौन सी विभक्ति है पद का, तो चतुर्थी बहुवचन में आता है मुक्ते ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर सेवन आपके स्क्रीन पर उपलब्ध है। देखिए क्या लिखा गया है, सेवन नंबर क्वेश्चन, हन, क्या लिखा गया है, हन धातु का रूप लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन में क्या होता है। हन धातु का कौन सा, हन धातु का रूप लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन में क्या होता है। तो सेवंथ नंबर क्वेश्चंस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट आ जाएगा, जही हो जाएगा, ठीक है, जो हौद्रिकीकार जही, ठीक है। हन धातु का रूप कौन सा धातु है, बार बार देखिए ये सब जो क्वेश्चंस है बहुत ज्यादा भी भी आई इंपॉर्टेंट है। हन धातु का ये कौन सा लोट लकार, यानी लोट लकार का मध्यम पुरुष एक वचन, मध्यम पुरुष का एक वचन में वो हन धातु का क्या होता है, तो जाही हो जाता है। क्या हो जाता है, जाही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट आपके स्क्रीन पर उपलब्ध है, जो कि यही लिखा गया है कि गायकः का संधि विच्छेद होता है। क्या होता है गायकः, ये चार ऑप्शंस में क्या आपका करेक्ट क्या हो जाएगा, गायकः का संधि विच्छेद। तो आठवां का सही उत्तर ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका बी नंबर, गय जोड़ अकह, ठीक है, गय जोड़ अकह का संधि विच्छेद गायकः। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, तो आप लोग जरूर PDF लीजिए इसको Google पर Search करने के लिए दोस्तों। Application इसका तैयार हो जाए हो रहा है, जो कि उस पर डेली LIVE CLASS भी दिया जाएगा, तो आप लोग अच्छे ढंग से पढ़िएगा तब तो। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए क्या लिखा गया है, अस धातु का रूप लंग लकार प्रथम पुरुष बहुवचन में क्या होगा। क्वेश्चंस आप समझिए अच्छे ढंग से। अस धातु का, कौन सा धातु का, अस धातु का रूप, अस धातु का रूप, ठीक है, देखिए आप थोड़ा सा इसे अच्छे ढंग से कीजिए। अस धातु का रूप लंग लकार मध्य प्रथम पुरुष का बहुवचन में क्या होगा, अस धातु का। नाइन्थ का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा, आसन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आसन। अस धातु का रूप लंग लकार प्रथम पुरुष बहुवचन क्या हो जाएगा, आसन। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं और ये सबसे अंतिमा क्वेश्चन है ये सेट का। अब हम लोग नेक्स्ट सेट भी करेंगे, यानी पार्ट नंबर फोर थ्री तो ये वीडियो में कंप्लीट हो ही जाएगा। दसवां नंबर क्वेश्चन देखिए क्या लिखा गया है, पश्यति में मूल धातु निम्नलिखित में से कौन है। ये चार ऑप्शंस दिया हुआ है, ये चार ऑप्शंस में बिल्कुल एक ही ऑप्शन सही होगा। तो क्वेश्चंस यही बोल रहा है पश्यति, कौन सा, पश्यति में मूल धातु निम्नलिखित में से कौन है, वो कौन सा धातु है। तो दसवां का सही उत्तर ऑप्शन नंबर हो जाएगा पा धातु होगा, ठीक है। पश्यति में मूल धातु क्या है, तो पा हो जाएगा, ठीक है। जब आप ये 10 क्वेश्चंस वीडियो पूरा अंत तक देख लीजिएगा ना, फिर आपको 4 से 5 बार इसे PDF लेके Google पर Search करके आप लोग बनाइए, एक कॉपी पेन ले, ले, ले लीजिए बगल में और उसे बार बार देखिए, पहला का सही उत्तर मैंने क्या मारा, दूसरा का सही उत्तर, उस तरीके से आप लोग सभी को लीजिए। फिर सी आंसर्स में क्लिक करके सभी का आंसर जानिए और सभी का आंसर देखिए कि मेरा कितना सही हुआ है और कितना हमें ये पढ़ना है या सीखना है या याद करना है, जो भी वीडियो देखना है, ठीक है।
तो आप लोग देखिए अच्छे ढंग से, सभी का आंसर देखिए बारी बारी से दिया गया है और अच्छे ढंग से मैं दोस्तों जो भी सब्जेक्ट का आपको लेना है ना, कहीं भी आपको पढ़ने में दिक्कत हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, आप मुझे कमेंट सेक्शंस बॉक्स में अवश्य मुझे कमेंट करिए, उसका सबका रिप्लाई मिलेगा, सबका जवाब मिलेगा दोस्तों। नहीं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध है, वेबसाइट का भी उपलब्ध है, ये टेलीग्राम से आप लोग जुड़ जाइए, टेलीग्राम का उपलब्ध है और व्हाट्सएप का ग्रुप वहाँ पर लिंक दिया गया है, जो कि व्हाट्सएप से आप लोग डायरेक्ट आप कॉल भी कर सकते हो, नहीं तो आप मैसेज कीजिए ना, बहुत सारे स्टूडेंट करते हैं कॉल भी, उनका सबका हल होता है दोस्तों, अच्छे से वो स्टडी कर रहे हैं। तो आप लोग भी ये सब फायदा उठाइए और अच्छे से स्टडी कीजिए। बिहार का कोई कोना में हो, आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट में स्टडी कीजिए। PDF तैयार किया जा रहा है सिर्फ आपके लिए, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेगा, बिना एक भी रुपया आपको, एक भी रुपया आपको देने की बिल्कुल भी जरूरत ही नहीं है। चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, Class-10 हो, ट्वेल्थ हो, ट्वेल्थ वाले बच्चे, चाहे साइंस स्ट्रीम, कॉमर्स हो, आर्ट्स हो, कोई भी बच्चे हो, सभी का मिलेगा, तैयार जल्द ही हो जाएगा दोस्तों, एक सप्ताह से दस दिन में आप लोग का रेडी हो रहा है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। ये कैसा लगा ये वीडियो आप मुझे कमेंट सेक्शंस बॉक्स में अवश्य मुझे कमेंट करके बताइए, ठीक है। फिर मिलते हैं आपसे अगले वाले वीडियो में। आप जरूर से जरूर आप PDF ले लीजिए ताकि आप अच्छे से अच्छे, अच्छे पढ़ सके और अच्छे से अच्छे मार्क्स ला सके, ठीक है। सभी स्टूडेंट्स को 90 परसेंटेज, ठीक है, 90 प्लस आपको मार्क्स लाना है, यानी कि 450 प्लस सभी स्टूडेंट्स को, ठीक है, सिर्फ एक दो को नहीं, सभी को लाना है। लेकिन अभी से ही पढ़िएगा तब तो मार्क्स आपके एग्जाम्स में दो महीना से भी कम का समय है, तो आपको बताया जाएगा कि आप कैसे पढ़िए, वो तमाम बातें वीडियो एक बनाया जा रहा है सेपरेट हो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद मेरे प्यारे दोस्त।